Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी एग्जाम्स की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, HRTC conductor की आज क्लास सिक्स रहने वाली है, लेकिन क्लास सिक्स को शुरू करने से पहले हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि HRTC conductor की एग्ज़ाम डेट जो आ चुकी है, एग्ज़ाम कब होने वाला है और HPSSC द्वारा जो है HRTC conductor का सिलेबस क्या रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, HPSSC ने अपनी साइट पर जो है इसका सिलेबस जो है डाल दिया है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या सिलेबस रहेगा इस एग्ज़ाम के लिए, ताकि जो आपकी एग्ज़ाम की तैयारी है बिल्कुल अप टू डेट होगी। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि कब होने वाला है HRTC conductor का एग्ज़ाम। तो फ्रेंड्स, HPSSC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके अकॉर्डिंगली जो HRTC conductor की एग्ज़ाम डेट है, जो टेंटेटिव डेट रहेगी स्क्रीनिंग टेस्ट की, वो है 10 दिसंबर 2023। तो फ्रेंड्स, 10 दिसंबर 2023 को जो है इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो बहुत ही कम टाइम रह गया है, तो इस कम समय में हमें बिल्कुल अच्छे से तैयारी करनी है। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि क्या रहेगा इसका सिलेबस। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 10 क्वेश्चंस इसमें आएंगे, 2 घंटे का ये एग्ज़ाम रहने वाला है, ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा। इसमें सिलेबस की बात करें तो हिंदी से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इंग्लिश से पूछे जाएंगे, general knowledge of Himachal Pradesh जो है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, general knowledge of national and international इससे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लॉजिकल रीजनिंग एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद knowledge of IT tools, IT tools में से जीपीएस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वेबसाइट ऑफ HRTC से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ई टिकटिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पेमेंट गेटवे वेज तो इससे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और वेलफेयर स्कीम्स ऑफ HRTC। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। वेलफेयर स्कीम्स ऑफ HRT, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, वो हम जल्द ही आपके सामने लेकर आएंगे। इसके अलावा बात करते हैं first aid and disaster management. तो दोस्तों इससे भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, मोटर व्हीकल एक्ट से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके लिए भी मैं सेपरेट वीडियो आपके लिए लेकर आऊंगी। फिर इसके बाद है personal hygiene and behavioural skills, तो इससे भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये सभी को मिलाकर जो है इन सभी जो सब्जेक्ट्स है इससे आपके जो है क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपके इस बार एग्जाम में। तो दोस्तों जल्दी ध्यान से आपको देखना है क्योंकि बहुत कम टाइम रह गया है। तो इस कम टाइम में आपको ऐसी पढ़ाई करनी है जिससे आपका जो एग्ज़ाम है वो क्लियर हो जाए। तो चलिए दोस्तों, अब हम डिस्कस करते हैं आज की वीडियो के टॉप 10 क्वेश्चंस। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, शिमला कब भारत सरकार की ग्रीष्मकालीन राजधानी बना? When did Shimla became the summer capital of government of India? Options हैं 1911, 1885 या 1864। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी 1864। तो फ्रेंड्स बात करें 1864 की, तो लॉर्ड, जो लॉर्ड जॉन ले, जो लॉरेंस थे उनके प्रयास से 1864 ईस्वी में जो है शिमला भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी बना। इसके अलावा बात करते हैं 1871 में शिमला को जो है प्रथम श्रेणी नगर पालिका का दर्जा भी दिया गया। और 1882 में जो है लॉर्ड रिपन ने जो रिपन अस्पताल है उसकी नींव भी रखी थी। इसके अलावा कुछ और चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स शिमला शहर की अगर हम बात करें तो इसका जो नाम है वो श्यामला देवी यानी कि नीली महिला से हुआ है, जो कि भारतवती काली माता का दूसरा नाम भी माना जाता है। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि शिमला का जो नामकरण है वो श्यामला देवी के नाम से हुआ है। इसके अलावा बात करते हैं फ्रेंड्स, तो शिमला की जो पहाड़ी रियासतों में से सबसे छोटी और सबसे बड़ी की बात करें तो सबसे बड़ी है बूशहर रियासत और सबसे छोटी है रतेश। तो रतेश जो है दो वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है और सबसे छोटी रियासत है शिमला की। तो फ्रेंड्स ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है शिमला से रिलेटेड, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे और आपको सभी चीज़ों के लिए तैयार रहना है। तो चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, सिरमौर रियासती प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? In which year was Sirmaur princely state established? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं 1927, 1938, 1944 या 1947। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी 1944। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन है सिरमौर रियासती प्रजामंडल, तो 1944 में जो है इसकी स्थापना हुई। चौधरी शेरजंग ने जो है पंजाब में हुए क्रांतिकारी गतिविधियों से जो है प्रभावित होकर एक गुप्त संगठन जो है बनाया था। इसके प्रमुख नेता कौन थे? श्री चौधरी शेरजंग थे, शिवानंद रमोल थे, देविंदर सिंह थे, नहर सिंह थे, नागेंद्र सिंह थे और हरीश चंद्र थे। फ्रेंड्स बात करें सिरमौर की, जो सिरमौर है उसका जो जिला मुख्यालय है वो क्या है? नाहन है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं तो ना जो सिरमौर है उसका क्षेत्रफल कितना है? 2825 वर्ग किलोमीटर है सिरमौर का क्षेत्रफल। बात करें तो सिरमौर जो रियासत है इसका जो पुराना नाम है वो सुलोकिना हुआ करता था, अगर हम बात करें रंजौर सिंह की पुस्तक के अनुसार। फ्रेंड्स इसकी स्थापना जो है 1139 ईस्वी में जो है जैसलमेर के राजा सालवाहन के पुत्र राजा रसालू ने की थी और उस टाइम पर इन्होंने राजधानी बनाया था सिरमौरी ताल को। तो ये कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो 1966 में हिमाचल प्रदेश में विलय से पूर्व ऊना किस जिले का हिस्सा था? In 1966 Himachal Pradesh Una was a part of which district before its merger? तो ऑप्शंस है कांगड़ा, सेकंड है होशियारपुर, थर्ड है बिलासपुर, फोर्थ है सिरमौर। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? Option B Hoshiarpur. तो फ्रेंड्स बात करें तो जो 1966 है तो हिमाचल प्रदेश में विलय से पूर्व ऊना जो है होशियारपुर का हिस्सा हुआ करता था। फ्रेंड्स बात करें वर्तमान जो ऊना है 1 नवंबर 1966 से पूर्व जो है होशियारपुर जिला की एक तहसील थी और पंजाब में पूर्ण जो पूर्ण गठन है, पुनर्गठन के जो परिणाम स्वरूप है, समस्त पहाड़ी क्षेत्र जो है ऊना तहसील को हिमाचल प्रदेश में स्थानांतरित किया गया। फ्रेंड्स 1 सितंबर 1972 तक जो है यह कांगड़ा जिले की एक तहसील रही। उसके बाद जो है 1 सितंबर 1972 को जो है हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले का जो है पुनर्गठन करके तीन जिले ऊना, हमीरपुर और कांगड़ा जो है अलग से बनाए गए। इसके अलावा ऊना जिले में जो पांच उपमंडल आते हैं, ऊना, अंब, हरोली, बंगाणा और गगरेट। तो ये याद रखना है, पांच तहसीलें हैं। पांच तहसीलें कौन सी है? ऊना, अंब, बंगाणा, हरोली और घनारी। इसके अलावा सात उप तहसीलें हैं, कौन सी? भरवाई, ईसपुर, जोल, दुलेहड़, भीरू, कला, गगरेट स्थित जो कलोह है, मेहतपुर है, बदसेड़ा बनाई गई। इसके अलावा इसमें जो है पांच विकास खंड है, कौन से? ऊना, बंगाणा, गगरेट, अंब और हरोली। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए ऊना से रिलेटेड। चलिए फ्रेंड्स अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? मांगल, वेजा, हिंडूर, भागल, भगाट, कुठाड़, महलोग वर्तमान में किस जिले का हिस्सा है? Mangal, Veja, Hindur, Bhagal, Baghat, Kuthar, Mahlog are currently part of which district? Option है सोलन, सिरमौर, ऊना या फिर शिमला। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो सही जवाब की हम बात करें तो ऑप्शन ए सोलन का हिस्सा है ये सभी जगहें। अब इनके बारे में हम बात करते हैं। तो फ्रेंड्स जो सोलन जिला है, सोलन जिला जो है शिमला पहाड़ी की रियासतों का ही हिस्सा है। फ्रेंड्स बात करें भागल तो भागल है 120 वर्ग किलोमीटर, महलोग है 49 वर्ग किलोमीटर, जो भगाट है 33 वर्ग मील है, कुठाड़ जो है 21 वर्ग मील है, मांगल 14 वर्ग मील है, कुनिहार 7 वर्ग मील है और जो वेजा है वो 5 वर्ग मील जो है। इन सात पहाड़ी जो है, इन सात पहाड़ी रियासतों को मिलाकर जो है 15 अप्रैल 1948 ईस्वी में जो है सोलन और अर्की तहसील का गठन किया गया था, जो कि महासू जिले की तहसीलें हुआ करती थी। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा जो है इन सात पहाड़ी रियासतों के अलावा जो है हिंडूर यानी कि नालागढ़ जिसे अब कहा जाता है, तो 276 वर्ग मील रियासत को जो है 1966 में हिमाचल प्रदेश में शिमला की तहसील के रूप में जो है शामिल किया गया और 1972 में सोलन जिले में इसे मिलाया गया। ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा हिंडूर रियासत को छोड़कर जो है बाकी सभी सात रियासतें 1790 तक जो है बिलासपुर रियासत को वार्षिक लगान जो है देती रहती थी। और मांगल रियासत की बात करें तो 1790 के बाद भी वार्षिक लगान जो है बिलासपुर राज्य को जो है ये मांगल रियासत दिया करती थी। तो ये सभी चीज़ें जो है इतिहास ये आपको पता होना चाहिए। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है, ग्यासो वजीर और सरदार ज्वाला सिंह वजीर किस राज्य से संबंध रखते थे? Gyaso Wazir and Sardar Jwala Singh Wazir belong to which state? Option है आपके सामने चंबा, कुल्लू, कांगड़ा या फिर मंडी। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? मंडी। आइए बात करते हैं डिटेल में ग्यासो वजीर के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो वजीर हुआ करते थे ये विजय सेन के समय थे। विजय सेन की अगर हम बात करें तो उनका शासनकाल 1851 से लेकर 1902 तक उन्होंने शासन किया था। अब बात करते हैं डिटेल में कि उनके समय में कौन-कौन से वजीर जो है हुए। तो अब बात करते हैं सबसे पहले ग्यासो वजीर और मियाँ भांग सिंह की। तो फ्रेंड्स इनकी देखरेख में जो है चार वर्ष की आयु में विजय सेन मंडी का राजा बना। फिर बात करते हैं पुरोहित शिव शंकर जो है विजय सेन की शिक्षा का कार्यभार अच्छी तरह नहीं संभाल सके, जिसके बाद जो है 1863 में मिस्टर क्लार्क को जो है राजा की शिक्षा के लिए नियुक्त किया गया। इसके बाद 1857 के विद्रोह में जो है मदद के लिए विजय सेन को 1864 में अंग्रेजी सरकार ने 11 तोपों की सलामी भी दी थी। और बात करें राजा विजय सेन ने जो है 1877 में दिल्ली दरबार में भी भाग लिया था। उसकी याद में जो है 1878 में व्यास तट पर जो है विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज का भी निर्माण कराया गया।
उसने जो है ऊहल नदी पर 1881 ईस्वी में जो है सस्पेंशन पुल का निर्माण करवाया। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स कि जो राजा विजय सेन के समय जो है मियाँ उत्तम सिंह जो है वजीर हुआ करते थे। उसके बाद जो है मियाँ ज्वाला सिंह और मियाँ उद्यम सिंह वजीर बने। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि जो विजय सेन थे उनके समय में कौन-कौन से वजीर रहे थे। तो कोई भी वजीर आपसे पूछा जा सकता है। इसमें पूछा गया है ग्यासो वजीर और सरदार ज्वाला सिंह। तो फ्रेंड्स ये तो मंडी जिले से बिलोंग करते हैं, लेकिन ये भी पूछा जा सकता है कि ये किस राजा के शासन में जो है वजीर थे। तो विजय सेन के टाइम पर यह वजीर थे। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो सिक्स्थ क्वेश्चन है, लाहौल स्पीति के किस वजीर को प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों की सहायता के लिए राय बहादुर की उपाधि दी गई थी? Which Wazir of Lahaul Spiti was given the title of Rai Bahadur for helping the British in the First World War? तो फ्रेंड्स फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब हुआ था ये आपको पता होना चाहिए। 1914 और 1918 के बीच हुआ था पहला विश्व युद्ध। तो अब बात कर रहे हैं लाहौल स्पीति। तो लाहौल स्पीति के किस वजीर को जो है प्रथम विश्व युद्ध में जिन्होंने अंग्रेजों की सहायता की और उन्हें राय बहादुर की उपाधि मिली, तो कौन से वजीर थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, नोनो वजीर, सेकंड ऑप्शन है अमीर चंद, थर्ड ऑप्शन है वीर चंद, फोर्थ ऑप्शन है गुलाब सिंह। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी अमीर चंद। तो फ्रेंड्स अमीर चंद को जो है अंग्रेजों की सहायता करने पर इन्हें क्या है राय बहादुर की उपाधि दी गई थी। आइए इससे रिलेटेड कुछ हम चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स उन 1840 में जो है लाहौल सिखों के कब्जे में आ गया था, ठीक है। कनिंघम ने 1839 में जो है लाहौल की यात्रा की और सिखों के सेनापति जोरावर सिंह ने जो है 1834 और 1835 में लद्दाख, जास्कर और स्पीति पर आक्रमण किया था। अब बात करते हैं 1846 में, तो 1846 में अमृतसर की संधि के बाद जो है स्पीति अंग्रेजों के अधीन आ गया था। इसके अलावा बात करते हैं तो अंग्रेजों ने जो है बलीराम को लाहौल का पहला नेगी बनाया था। 1857 के विद्रोह के समय जो है स्पीति के नोनो वजीर ने अंग्रेजों की मदद की थी और प्रथम विश्व युद्ध के समय अंग्रेजों ने जो है लाहौल के वजीर अमीर चंद को राय बहादुर की उपाधि दी थी। कब दी थी? तो 1917 में दी थी।
1917 में जो है इन्हें राय बहादुर की उपाधि दी गई थी। उसके अलावा बात करें 1941 को जो है लाहौल स्पीति एक उप तहसील बनी और उसका मुख्यालय क्या बनाया गया, केलोंग को बनाया गया था। इसके अलावा बात करें तो पंजाब सरकार ने लाहौल स्पीति को 1960 में जो है एक जिला बनाया। वर्ष 1966 में लाहौल स्पीति का विलय जो है हिमाचल प्रदेश में हो गया। तो फ्रेंड्स ये था लाहौल स्पीति के बारे में छोटा सा इतिहास जो आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की। 1748 ईस्वी में सुजानपुर टीहरा की नींव किसने रखी थी? Who laid the foundation of Sujanpur Tihra in 1748? तो ऑप्शंस आपके सामने है। पहला ऑप्शन है संसार चंद, सेकंड ऑप्शन है कल्याण चंद, थर्ड ऑप्शन है अभय चंद और फोर्थ ऑप्शन है गुलाम चंद। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन सी अभय चंद। तो फ्रेंड्स अभय चंद जो है 18वीं शताब्दी की हम बात करें तो अभय चंद क्या है, कटोच वंश के राजा थे। तो कटोच वंश के राजा ने 18वीं शताब्दी में जो है सुजानपुर टिहरा की जो है नींव रखी थी। इसको जो है पहले सज्जनपुर के नाम से जाना जाता था, लेकिन कालांतर में इसका जो नाम है वो सुजानपुर पड़ गया। इसके अलावा सुजानपुर से और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुजानपुर जो टिहरा है वहां पर होली की शुरुआत किसने की थी? तो फ्रेंड्स सुजानपुर के जो होली मेले की अगर हम बात करें तो इसका इतिहास लगभग 300 साल पुराना है। तो फ्रेंड्स कटोच वंश के जो है 481 वे जो राजा थे संसार चंद, तो संसार चंद ने जो है सुजानपुर के चौगान में 1795 में, तो 1795 में जो है पहली बार जो है होली खेली थी और उसी के बाद जो है उसके बाद यहाँ पर होली मेले का जो त्यौहार है मनाया जाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए सुजानपुर टिहरा से। अब बात करते हैं एट्थ क्वेश्चन की। तो एट्थ क्वेश्चन है 1947 ईस्वी में पूर्व किन्नौर किस रियासत का हिस्सा था? Before 1947 AD Kinnaur was a part of which princely state? Option है पंजाब, सेकंड ऑप्शन है कुल्लू, थर्ड ऑप्शन है तिब्बत, फोर्थ ऑप्शन है रामपुर बूशहर। तो फ्रेंड्स बात करें एट्थ क्वेश्चन के राइट आंसर की तो डी ऑप्शन है इसका राइट आंसर, यानी कि रामपुर बूशहर। 1947 ईस्वी पूर्व से जो है किन्नौर जो है किस रियासत का हिस्सा था? तो किन्नौर था आपका रामपुर बूशहर रियासत का हिस्सा। आइए इसके बारे में डिटेल में हम बात करते हैं। तो फ्रेंड्स किन्नौर राज्य जो है रामपुर बूशहर रियासत का एक अंग था। यहाँ पर जो है भूपति प्रथा पाई जाती थी। यहाँ के जो प्रसिद्ध राजा थे प्रथम पाल, चरत सिंह तथा केरी सिंह, जिससे अजान बाहू के नाम से भी जाना जाता है। तेरह नवंबर 1914 को जो है बूशहर रियासत का अंतिम शासक जो है राजा पदम सिंह गद्दी पर बैठा था। उन, उसने जो है 1947 तक शासन किया, लेकिन 1948 में जो है बूशहर जो राज्य है केंद्र शासित चीफ कमिश्नर क्षेत्र हिमाचल प्रदेश का हिस्सा बन गया। कब? 1948 की हम बात कर रहे हैं। फिर क्या हुआ, 1960 में जो है वर्तमान किन्नौर जिला महासू जिला जो है मिनी तहसील बना। उसके बाद क्या है, नाइन इक्कीस अप्रैल 1960 को जो है किन्नौर हिमाचल प्रदेश का छठा जिला बन गया। तो ये आपको पता होना चाहिए कि 1947 से पहले किन्नौर किसका हिस्सा था, तो किन्नौर था रामपुर बूशहर का हिस्सा। उसके बाद बात करें तो 1960 में क्या हुआ, 1960 21 अप्रैल 1960 को इसे एक छठा जिला बनाया गया। लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें तो 1900, अगर हम बात करें 1914 की, तो जो इसके रियासत के अंतिम जो शासक थे राजा पदम सिंह, वो गद्दी पर बैठे थे और उन्होंने 1947 तक शासन किया और 48 में बूशहर क्या है केंद्र शासित चीफ कमिश्नर क्षेत्र जो है हिमाचल प्रदेश का हिस्सा बना था। तो ये कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नाइन्थ क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कांगड़ा पर आक्रमण करने के लिए गोरखों को किस राजा ने बुलाया था? Which king called the Gorkhas to attack Kangra? तो ऑप्शन है मोहन सिंह, सेकंड ऑप्शन है ईश्वरी सेन, थर्ड है संसार चंद, फोर्थ है सिद्ध सेन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ईश्वरीय सेन, यानी कि बी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है। आइए इस बारे में डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स लड़ाकू प्रजापति जो है गोरखा नेपाल ने जो है सन 1768 में जो है सत्ता में ये आए थे और उन्होंने अपनी सैनिक शक्तियां जो है संग्रहित की और अपना साम्राज्य बढ़ाना शुरू किया। उसके बाद क्या है, धीरे धीरे गोरखाओं ने जो है पहाड़ी राज्य जैसे कि सिरमौर और शिमला पर जो है कब्जा कर लिया। तो फ्रेंड्स अमर सिंह थापा के नेतृत्व में जो है गोरखाओं ने कांगड़ा पर कब्जा करना शुरू किया। उन्होंने 1806 ईस्वी में जो है कांगड़ा के राजा संसार चंद को जो है पहाड़ी मुखियाओं की साथ मिलकर जो है हरा दिया। लेकिन गोरखा जो है, गोरखा कांगड़ा किले को जो है उन्नीस अठारह सौ नौ में जो है महाराजा रणजीत सिंह के अधीन जो है ये आ गया था और इस पर ये कब्जा नहीं जमा पाया था। इस हार के बाद जो है गोरखाओं ने दक्षिण की तरफ बढ़ना शुरू किया था। तो दक्षिण में क्या है, इनका सामना अंग्रेजों से हुआ। अंग्रेजों से जो है इन्हें भारी हार का सामना करना पड़ा और जिसके बाद से धीरे-धीरे जो है राज्य में एक बड़ी शक्ति के रूप में जो है ब्रिटिश सरकार उभरने लगी थी। तो इस प्रकार से गोरखाओं के बाद किस तरह से अंग्रेजों का जो है आगमन हुआ था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। बात करते हैं टेंथ क्वेश्चन की। तो मेरू वर्मन के आक्रमण के समय कुल्लू का शासक कौन था? Who was the ruler of Kullu at the time of Meru Varman's attack? Option है भूमिपाल, सेकंड ऑप्शन है जगत सिंह, थर्ड है दत्ते दत्तेश्वर पाल और फोर्थ है परमपाल। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? दत्तेश्वर पाल। तो मेरू वर्मन ने जब कुल्लू पर आक्रमण किया तो उस टाइम पर कुल्लू के कौन राजा थे? तो दत्तेश्वर पाल जो है कुल्लू पर उस समय शासन कर रहे थे। आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स मेरू वर्मन के आक्रमण के समय कुल्लू के शासक थे दत्तेश्वर दत्त थे और कुल्लू के शासक दत्तेश्वर दत्त और चंबा के शासक मेरू वर्मन के मध्य जो है 1680 से सत्रह सौ सात सौ ईस्वी के बीच जो है युद्ध हुआ था। और दत्तेश्वर पाल की अब बात करें तो इस युद्ध में वह हार गए थे और इस युद्ध में ही उनकी मृत्यु भी हो गई थी। बात करते हैं दत्तेश्वर पाल की, तो फ्रेंड्स दत्तेश्वर पाल जो थे पाल वंश के इकतीसवें शासक थे। कौन से? इकतीसवें शासक थे। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगी, जो कुल्लू है, कुल्लू जिले का क्षेत्रफल कितना है? तो मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा, जल्दी से मुझे कमेंट कीजिएगा। तो friends thank you, thank you for watching my video. आज की वीडियो में केवल इतना ही। जल्दी से हम नेक्स्ट जो वीडियो है वो लेकर आएंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, डू सब्सक्राइब माय चैनल. मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो है टॉपिक्स इंक्लूड किए गए हैं जो कि आपकी HRTC conductor की तैयारी के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स वहां पर जाकर आप हर सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं। Thank you friends, thank you for watching my video.